फाइनली E Commerce websites, जिसका सबको इंतज़ार था। चूँकि आप लोग ये कोर्स Extreme Commerce के प्लेटफॉर्म से ले रहे हैं तो ऐन मुमकिन है कि आपका WordPress सीखने का प्राइमरी मकसद E Commerce websites बनाना हो, और इस चैप्टर में हम वही सीखेंगे। सबसे पहले मैं आपका WordPress के दो सबसे बड़े E Commerce plugins WooCommerce और ईजी डिजिटल डाउनलोड्स के साथ तारुफ कराऊंगा। उसके बाद हम देखेंगे कि WordPress पे E Commerce साइट्स में किस किस्म के प्रोडक्ट्स ऐड किए जाते हैं और किस वक्त कौन सा प्रोडक्ट इस्तेमाल करना चाहिए। फिर हम एफिलिएट और ड्रॉप शिपिंग वेबसाइट्स के सेटअप को देखेंगे और आखिर में हम देखेंगे कि हम अपनी साइट पे सब्सक्रिप्शंस और मेंबरशिप्स कैसे बेच सकते हैं। तो चलिए WordPress इस्तेमाल करते हुए E Commerce websites बनाना शुरू करते हैं।